गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ये जो लेसन है एप्लीकेशन ऑफ Biotechnology, आज हम इसको वाइंड अप करने जा रहे हैं और जो लास्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एथिकल इश्यूज़। एथिक्स की बात अगर हम करते हैं तो Biotechnology से रिलेटेड कई तरह के एथिकल इश्यूज़ हैं और इन इश्यूज़ पर जानकारी रखना इम्पॉर्टेंट है। इसमें <clears throat> सबसे पहले हम राइस को एक रेफरेंस क्रॉप के तौर पर लेते हैं। इंडिया की बात अगर हम करते हैं तो यहाँ large variety of rice available है। हमारे फार्मर्स के द्वारा इसका कल्टीवेशन होता है और जो राइस की वैरायटी में डाइवर्सिटी इंडिया में है, ये डाइवर्सिटी दुनिया में और कहीं नहीं है। खास करके इस कंटेक्स्ट में अगर हम बासमती राइस की चर्चा करना चाहें तो basmati rice quite unique species है हमारे यहाँ राइस की वैरायटी का जहाँ तक सवाल है, because of its unique aroma and flavour. और इस तरह के 27 डिफरेंट डॉक्यूमेंटेड वैरायटीज़ बासमती के इंडिया में ग्रो किए जा रहे हैं। लेकिन इस बासमती राइस की के साथ एक फ्रॉड हो गया अमेरिका के किसी कंपनी के द्वारा, जिसने इसकी पेटेंटिंग करवा ली। और पेटेंटिंग लॉ एक ग्लोबल लॉ है जिसके तहत अगर किसी भी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट या किसी रिसोर्स, बायोलॉजिकल रिसोर्स की पेटेंटिंग करा दी जाती है, सिर्फ बायोलॉजिकल ही नहीं, तमाम तरह के टेक्नोलॉजिकल फील्ड्स की बात अगर हम करते हैं, इवन अगर कोई एंड्रॉयड फ़ोन को डेवलप करने की टेक्नोलॉजी किसी कंट्री ने डेवलप की है तो इसका एक पेटेंट उस कंट्री के द्वारा करवा लिया जाता है। और ये पेटेंट लॉ कहता है कि इसका अनऑथराइज्ड यूज़ और उसका एक्सप्लॉयटेशन अगर किसी दूसरे कंट्रीज़ के द्वारा किया जाता है तो उस पर जो है वो लीगल प्रोसीडिंग्स के तहत एक्शन लिया जा सकता है। तो इसलिए इन एथिकल इश्यूज़ को जानना ज़रूरी है। और आ, इस कंटेक्स्ट में आ, ये बातें कि genetically modified crops are fast becoming the part of agriculture throughout the world because of their contribution to the increased crop productivity, besides their healthcare and industrial use. दूसरा जो इम्पॉर्टेंट पार्ट है यहाँ, the effect of GM crop on non target beneficial microbes. आपने बीटी कॉटन के बारे में पढ़ा। बीटी कॉटन को बहुत, कॉटन क्रॉप को बहुत बड़ा खतरा था बॉल वर्म से, जो इसके हार्वेस्ट की क्वालिटी को बहुत अधिक डिग्रेड कर देता था। लेकिन जब से जीएम क्रॉप का डेवलपमेंट बीटी कॉटन के रूप में सामने आया, तब से दूसरे किसी इंसेक्ट को, नॉन टारगेट इंसेक्ट को, जो बेनिफिशियल इंसेक्ट या माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उन पर किसी तरह का कोई खतरा इससे नहीं है। लेकिन बॉल वर्म को खतरा है, चूँकि बॉल वर्म कॉटन की क्वालिटी को डिग्रेड करता है।